नमस्कार दोस्तों आप शवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17, 18 और 19 मार्च के आपकी राशे की महाराशी फल के बारे में सबसे पहले जिनका भी यश्मी बड़े है या फिर इनवर्सरी है आप सबी को मैरतब से डिहे शारे शुप कमनाएं आप दिन दुगनी रात चौगनी तरकी करें तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं यश्मी गरहों के तिदिकेश होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन सभी का शराब की राशे उपर क्या होगा किन-किन चैनल को लेकर यश्मी आपको श्राबधन रहना होगा और कौन-कौन से कारा अखिर आपके लिए बागी शे रहोंगे दोस्तों यश्मी आपका लव-लाइप के शारहेगा श्वास्त के सरहेगा किरेर केशा रहेगा दोस्तों इन तीन द्रों में आपका पारिवर्ग जोन केशा रहेगा वार्थी के सिति और धन को लेकर इसे दियां केश्र बतल होंगे इन शबी महत पूरुजान कर देंगी तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरूश लेकर अंदर तब जरूर करें उसे पहले द्रोन की बारे में तो सबस्क्राइब करे जानते हैं इन तीं दूरों की गर्रान चना क一次 पारम ओगा और राहू कल के दिन समय रहेगा दोपार के 12 बचकर 35 मिट शिले कर दोपार के 2 बचकर 4 मिट दोस्तों ध्यान रहे ये राहू कल के शमय में आप कोई भी महरपुन कारियों को ना करें और चलरमाई दिन में स्राश्ची पर संचार करेंगे और चलरमाई दोस्तों 18 मार्श की बात करें तो गुरुवार का दिन रहेगा शुकल परस की पंजमी तिति रहेगी और भरी नाम का इज दिन नचत रहेगा और इस दिन दोस्तों बैदरिती नामग योग के बाद 20 कुंब नाम का योग प्रारम होगा जियाद हुस्तों आपको बिदा दें कि ये 20 कुम्ब नाम के योग आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्पूर होने वाले हैं याश्मिया को कई चत्रों में बड़े लाब देखने को मिलेंगे और दोस्तों इंदिन राहुकर श्मिय लेगा दोपर के 2 बच कर 4 मिनट शिली कर शाम के 3 बच कर 34 मिन तक और चनलमाई दिन मैंस राचिक प्राम ब्रीशाब राशी में संचार करेंगे दोस्तों आकरी दिन की बात करें तो शुक्रवार का दिन रेगा शुकुरपज के सश्टी तित्रेगी और कृति का नाम का दिन नचत रहेगा और जिन्दों तो प्रिती नामक योग रहने वाले हैं राहुकर कर समय शुबा के 11 बच कर 5 मिन शिली कर दोपर के 12 बच कर 34 मिन तरहेगा और 400 बच्तित्स बच करेंगे तो ऐई दोस्तों बात करते हैं इन नों की ये जो गरह न चतों की जिति है तिति और शुब योंग को मिलाकर आपकी राष्यु परन का क्या परवा होता है चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्थार से दोस्तों यश्व में आप खूद को ने रोमान्चक हलात में पाएंगे जो आपको आर्थिक फाइदा पहुंचाएगा दोस्तों यश्व में रशनात्मत के काम में आपको शबलता मिल सकती है अपने व्यक्तित्व और रंग रूप को बहतर बनाने का कोशिज जो है संतों जनक यश्व में साविद होगी दोस्तों यश्व में यात्राहों से वह विशाई के नए मोकिया आपको मिलेंगे वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी नेगेटिव को लगर बात करें दोस्तों आपके आज पास कुछ तनाव हो शकता है नगत या फिर पेशे जो है समालने की दोरान आपको यश्व में सतरक रहना होगा दोस्तों किसी से अनाश्यक जो है उलजन उलजने की कोसिज आप न करें अने था नुक्षान उठाना पड़ सकता है दोस्तों किसी तरक के बात भी बात में बचनेस का आप प्रयाश करें यह समें बच्चों की देखवाल आप करें वह दोस्तों इन दुनों में आपके लिए जो शमय होंगे अपनी क्रियेटिविटिक के बूते पर शफलता अरजित करने का शमय होगा यानि दूस्तों अपने आफ पर, अपने दम पर यशमिय आपको शफलता प्राप्ट करने का शव्मे रहेगा दोस्तों या श्मिय अगर आप किशी कला के च्षितर में काम करते हैं तो दोस्तों या श्मिय सितारे आपके फेवर में हो سकते हैं खुछ आइडिया जिनें फिलाल नकार आजा सकता है भईश्में आपके लिए गेम چेंजर हो सकता है दोस्तों अपने लिए रोज की दिन चरिया में थोड़ा शोष्में आप आवस्ष निकालें दोस्तों आप पर्याश करने के साथ पर्याश को फलित होने का मुखा भी दें क्योंकि दोस्तों धहरी और सयम से आपको यश्मिक काम लेना होगा धनलाब के योग हैं वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी करेर को लेकर बात करें तो कला के छेतर से जुड़ी लोगों के लिए ये जो दिन होगे धनलाब और ख्याती पाने का शमय होगा वह दोस्तों इन दिनों में राईनिती के छेतर में जो भी लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए अच्छी सफलता प्राप्त करने की शंभावना है जो लोग शलाकार के रूप में कारिकरत हैं उन्हें अच्छे प्रिणामों की प्राप्तियश में हो सकती है अच्छे प्रिणामों की प्राप्ति की साथ प्राप्ति का मोका भी उन्हें मिल सकता है वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें तो ये जो आपके लिए शमय होंगे इन दिनों में प्रेम शम्मंद इस शमय आपके लिए अनंदित रहेंगे आपका अकर्षन आपके पीरिय या फिर शात्ती को आपके और आकर्षित करेंगा और दोस्तों आप दोनों एक सात्य में बेद्रिंश्मय विता पाएंगे वहें दोस्तों यह जो आपके लिए शमय होंगे इन दुनों में आपको अपने कम और परिवार के 20 संतुलन बनाने की अवशकता भी होगी वहें दोस्तों यह समय अगर आपकी जो हेल्थ को लिकर बात करें तो यह जो आपके लिए शमय होंगे पीला और भागिशाली अंक रहेगा नौ दोस्तों यह समें गिनेजी कहते हैं कि यह जो आपके लिए शुवे होंगे आप निस्यत लक्ष प्राप्त करने के लिए क्या पाया और कितना पाना बांकी है उसका लेखा जुखा करेंगे अत्यांतर तेजी से जो है अंतिम लक्ष तक पहुंचने के लिए आप बुद्धी पुरुवग पुना वयस्तित करेंगे परिवार में आपके उरुखी वयवारिक्ता आपके प्यार के भुखे जिवन साथी को निराश करेंगी इसलिए दोस्तों यह जो है उसका ध्यान रखने के लिए आपको गिनेजी कहते हैं व प्रक्राब करने के लिए जो है कमीट 8 होंगे आपका जो सौभाव यश्मे होगा हाश्मुक रहेगा कुछ महतपुन जो है बेठके होने की जो है सभावनाा हिसमे हो सकता है दोसमेग गेल जिका मानना है कि आपका जो समय सेंस Sn pestine narc विमर होगा लोगों को परवायत करने के लिए एक जो है महत्पुन भूमेका निभाएगा और दोस्तों आप अभी लोगों के शामने अच्छी तरह अपना परदसन कर पाएंगे वहीं दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी पारिवरिक जिवन की बात करें तो दोस्तों इन द सबसे अच्छा तरीका क्या होगा क्योंकि दोस्तों आपकी दिमाग में कई उजनाएं होंगी हलांकि आप अपने प्रेमी को खुश करने में शफल होंगे और उसे आपकी जो कंपनी है वह पसंद आएगी वह दोस्तों इन दिनों में आपकी आर्थिक इस्तितिकी बात करें तो दोस्तों ये जो समय होगा आपके लिए गनेश जी का मानना है कि आप जो है अच्छा खासा पैसा खर्च करेंगे आपका खर्च जो है आपकी रोज की इंकम से भाधिक हो शक्ता है दोस्तों आपमें महंगी या फिर शांदार वस्तों के खरने की एक्छा जो है बहुत दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे इंदरों में गनेश जी का मानना है कि दिन के पहले भाग में जो चीज़ें गलत हुई है उनको लेकर जहां आपको ज्यादा चिंता करने के आफशकता नहीं होगी क्योंकि दोस्तों दिनके दूसरे भाग में चीज़ें बेठर हो शक्ति है साथी दोस्तों इंद्रों में विश्वास कीजिए क्वी खुद पर यकीन ही बाहदूरी का अशली फरक है क्योंकि दोस्तों इसी के वल पर आप जो है लंबे शमे से चली आरे भी बिमारी से निजात पाश सकते हैं दोस्तों आपके पास यह जो पेशा भी प्रयाप साथी का फोन आपका दिन को अच्छा बनाएगा वह विशायों के रिए जो दिन है अच्छा होगा दोस्तों क्योंकि उन्हें जो है अचानक बड़ा फाइदा मिल सकता है इस राशी वाले जातकों को यह जो समय होगा खाली वक्त में अध्यात्मिक पुश्टकों का अध्य कि आपकी किस्मत समक जाए तो दोस्तों प्रतितनी चीटियों को शकर मिला हुआ अटा खिलाएं जिया दोस्तों इसा करने से आपकी पाप कर्मों का च्छाय होगा अर्थात उनका विनाश होगा और पुन्य कर्म उदय होगे जिया दोस्तों और यही पुन्य कर्म आपकी मन चैनल को सुब्सक्राइब कर ले, वीडियो को अधिक से दिल लाइक करें, शियर करें, धन्यवाद